Hello friends, welcome to my Study Fit channel. दोस्तों आज मैं सेकेंड विंड क्या होता है इसके बारे में बताऊंगी। जैसे कि दोस्तों रिस्पिरेटरी सिस्टम के जितने भी टॉपिक हैं उन सभी टॉपिक पर मैं वीडियो बना चुकी हूँ। उन सभी को देखने के लिए आप मेरे चैनल के anatomy and physiology की Playlist में जाकर के देख सकते हैं, एंड ब्लड के बारे में एंड हार्ट के बारे में। एंड दोस्तों यदि आप physical education के किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स का प्रिपरेशन सिलेबस के अकॉर्डिंग कर रहे हैं, चाहे वो टीजीटी, पीजीटी, केवीएस, एनवीएस कोई भी स्टेट का हो, तो मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग हैं। सभी वीडियोज को आप वॉच करके अपनी प्रिपरेशन को बेहतरीन कर सकते हैं। एंड दोस्तों सौ से अधिक वीडियोज प्रीवियस ईयर के एमसीक्यूज पर बनाए गए हैं, उसका प्रैक्टिस करना न भूलिएगा। तो दोस्तों चलिए जानते हैं सेकेंड विंड होता क्या है। सेकेंड विंड एक ऐसी स्थिति जिसमें एक व्यक्ति मांसपेशीय क्रिया या अभ्यास के दौरान कुछ समय पश्चात बेचैनी सी महसूस करता है, जैसे सिर में दर्द, चक्कर आना, उल्टी आना, थकान होना और कुछ क्षणिक समय के पश्चात यानी कुछ समय के पश्चात स्थिति फिर से सामान्य हो जाती है, यानी पहले जैसी हो जाती है। इसे ही हम सेकेंड विंड कहते हैं। जैसे कि दोस्तों या आप दौड़ रहे हैं या कोई भी क्रिया कर रहे हैं, अचानक से आपको लगता है कि अब हम नहीं दौड़ पाएंगे, बहुत ही बेचैनी होती है, लगता है पूरी शक्ति खत्म हो गया, और उस समय आपको अजीब सा चक्कर आता है, उल्टी आता है, थकान होता है, और कुछ क्षण पश्चात आप पुनः वैसे ही हो जाते हैं, पहले जैसा सामान्य हो जाते हैं। तो जो कुछ क्षण के लिए आपको बेचैनी सी महसूस होती है वही आपका सेकेंड विंड होता है। ठीक है, समझ गए? और इसका क्या कारण होता है दोस्तों सेकेंड विंड का? तो फर्स्ट कारण है स्लो वेंटिलेशन, कि प्रारंभिक स्थिति में फेफड़ों द्वारा गैस का आदान प्रदान सामान्य न होना और फिर यह क्रिया स्वतः ही ठीक हो जाना। एंड दूसरा कारण है क्रियात्मक पेशियों में रक्त का संचार धीरे होना, जिससे अभ्यास की प्रारंभिक स्थिति में ही लैक्टिक एसिड का बन जाता है और कुछ समय पश्चात स्थिति सामान्य हो जाती है। यानी कि जो क्रियात्मक पेशियां होती हैं उसमें रक्त का संचार धीरे धीरे होता है, जिससे अभ्यास की जो प्रारंभिक स्थिति होती है उसी समय लैक्टिक एसिड बन जाती है। जैसे कि दोस्तों थकान का मुख्य कारण लैक्टिक एसिड का बनना होता है, तो प्रारंभिक स्थिति में ही लैक्टिक एसिड बन जाती है और कुछ समय पश्चात स्थिति सामान्य हो जाती है। तीसरा कारण होता है नॉट प्रॉपर वार्म अप। दोस्तों वार्म अप को कहा ही जाता है तैयारी का नियम।
कोई भी क्रिया करने से पहले वार्म अप किया जाता है, जिससे आपकी पेशियों में एक तनाव आ सके, एक लचीलापन आ सके, जिससे आपको देरी से थकान महसूस हो, जल्द ही थकान न हो। तो जब आप प्रॉपर वार्म अप नहीं किए रहेंगे तो भी आपको जल्दी ही लैक्टिक एसिड बन जाएगा, सेकेंड विंड जल्दी से ही उत्पन्न होगा। चौथा कारण है डायफ्राम मसल्स में प्रारंभिक स्थिति में थकान महसूस होना और बाद में सामान्य हो जाना। पांचवा कारण है कि कई फिजियोलॉजिस्ट का मानना है कि अभ्यास की प्रारंभिक स्थिति में तैयार मात्रा में ऊर्जा एटीपी के द्वारा प्रदान की जाती है और कुछ क्षणिक समय पश्चात ये समाप्त हो जाते हैं, जिनको पुनः बनने में कुछ समय लगता है। इसी क्षण को सेकेंड विंड फेज कहा जाता है और कुछ समय पश्चात फिर से पूर्व की सामान्य स्थिति आ जाती है। जैसा कि दोस्तों, जब हम अभ्यास करते हैं, शुरू करते हैं, तो उस प्रारंभिक स्थिति में ऊर्जा हमको कहाँ से मिलती है? जो हमारे शरीर में बना हुआ एटीपी है उसके द्वारा ऊर्जा उत्पन्न प्रदान की जाती है। और कुछ समय पश्चात होता क्या है कि एटीपी खत्म हो जाता है। जब एटीपी खत्म हो जाता है तो उसको बनने में कुछ समय लगता है, तो उसी कुछ समय में हमको बेचैनी सी महसूस होती है। तो वही कुछ समय का जो क्षणिक समय होता है, एटीपी बनने में समय लगता है, वही सेकेंड विंड कहलाता है। और जब एटीपी बन जाता है तो कुछ समय पश्चात स्थिति फिर से सामान्य हो जाती है पहले जैसी। ठीक है, यही होता है सेकेंड विंड। आई होप कि दोस्तों आप अच्छे से समझ गए होंगे सेकेंड विंड है क्या। इसके द्वितीय वायु भी बोला जाता है, सेकेंड विंड या द्वितीय वायु भी बोला जाता है। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए। एंड दोस्तों कौन कौन से टॉपिक्स पर आपको वीडियो चाहिए उसको भी बताइए। और जितने भी टॉपिक अभी बचे हुए हैं एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी के समस्त टॉपिक को क्लियर करूंगी। एंड अन्य टॉपिक से जितने भी टॉपिक बचे हुए हैं, जैसे कि डिजीज हो गया, जैसे कि हेल्थ रिलेटेड जितने भी टॉपिक हैं, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, विटामिन्स, मिनरल्स, जितने भी तत्व हैं उन सब पर वीडियो बनाऊंगी। आप मेरे चैनल पे बस बने रहिए और अपने प्रिपरेशन को करते रहिए। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए दोस्तों। एंड फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।